दोस्तों, स्टॉक मार्केट में मेरा एक लर्निंग हमेशा ये रहा है कि हमेशा मोमेंटम के साथ जाओ। अगर मोमेंटम नीचे की तरफ जा रहा है तो वो स्टॉक नीचे जाएगा, और मोमेंटम अगर ऊपर की तरफ जा रहा है तो वो एसेट जो है ऊपर ही जाता रहेगा। जैसे आप देखेंगे कि जब भी आप किसी कंपनी के या किसी स्टॉक के चार्ट को एनालाइज करेंगे तो आप देखेंगे वो एक ट्रेंड पकड़ा रहता है लंबे समय तक, या तो वो ऊपर जा रहा होता है या वो नीचे जा रहा होता है। ये स्टॉक मार्केट में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कहावत है, hold your winners and sell your losers. मतलब जो नीचे जा रहा है आपके लूजर्स हैं उन्हें बेच दो, वो नीचे ही जाते रहेंगे, और जो ऊपर जा रहे हैं उन्हें बेचो मत, उन्हें पकड़ के रखो, आप शायद ज़्यादा पैसा कमाएंगे। तो ये जो स्टॉक्स होते हैं या ये जो momentum stocks होते हैं, इन्हें आप इजीली कैसे ढूंढ सकते हैं? तो आज मैं आपको एक स्क्रीनर दिखाना चाहता हूँ जहाँ पर आप जो है देख सकते हैं momentum stocks. So ScanX dot trade जो है ये एक फ्री प्लेटफॉर्म है, धन की टीम ने बनाया है। तो स्कैनेक्स डॉट ट्रेड मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। इसमें आप लॉगिन करें ना करें, फीचर्स में कुछ डिफरेंस आता है, आपको सेव वगैरह करना है तो आप अपने धन के अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं। धन का फ्री अकाउंट खोलने के लिए लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। अब स्कैनेक्स डॉट ट्रेड में इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। आप स्क्रीनर्स पर आइए। स्क्रीनर्स में आने के बाद यहाँ पर आप देखिए टेक्निकल स्क्रीनर्स है बहुत सारे। सो जब आप टेक्निकल स्क्रीनर्स में आते हो तो यहाँ पर आप देखिए मोमेंटम, momentum stocks का ऑप्शन है। इसे आप क्लिक करेंगे तो आपको momentum stocks मिलेंगे। अब यहाँ पर आज के डेट में सिर्फ दो momentum stocks है तो वो दो दिखा रहा है। अगर ज़्यादा स्टॉक्स होते तो वो ज़्यादा दिखाता। तो डेली जो है आके आप इस डैशबोर्ड को देख सकते हैं। अब खास बात यह है कि यहाँ पर जो है कई सारे क्राइटेरिया है जिनके बेसिस पर ये momentum stocks डिसाइड किए गए हैं। एक सिंपल क्राइटेरिया है मार्केट कैप की कम से कम भैया पचास पाँच सौ करोड़ का ये मार्केट कैप हो। आप अगर कस्टमाइज़ क्लिक करेंगे, इसके लिए आपको लॉगिन करना पड़ता है। अगर आप कस्टमाइज़ क्लिक करेंगे तो आपको जो है ये मार्केट कैप और बाकी सारे नंबर्स चेंज करने का भी मौका मिलेगा। तो मैं चाहूँ तो मैं इसे सौ करोड़ पर भी ला सकता हूँ। तो यहाँ पर कुछ और स्टॉक शायद मिल जाए। अगर मुझे लगता है कि मुझे ज़्यादा बड़े स्टॉक्स में ही काम करना है तो मैं इसे चेंज करके हज़ार पर भी यहाँ पर ले जा सकता हूँ। इसी तरह रेवेन्यू, इंडस्ट्री इंडेक्स, ये वाले भी फिल्टर्स आपके पास अवेलेबल है, लेकिन मोमेंटम में इस वक्त ये नहीं लगाए गए हैं। पेनी स्टॉक्स को बाहर करने के लिए दस रुपये से नीचे के स्टॉक्स को यहाँ दिखाया नहीं जा रहा है। अगर इस फिल्टर को निकाल दो तो शायद हो सकता है एक स्टॉक यहाँ पर एक्स्ट्रा आ गया। यहाँ पर वॉल्यूम, ई एम ए, इनके सारे क्राइटेरिया जो है, टाइम फ्रेम दस दिन का है, आप चाहो तो उसे आप बढ़ा भी सकते हो, कम भी कर सकते हो, तो वो ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल होते हैं। आर एस आई अगेन यहाँ पर सेवेंटी सेट किया गया है। आपको लगता है आर एस आई से भी आपको थोड़ा सा कुछ एडजस्टमेंट करना है तो आप कर सकते हैं। तो momentum stocks को आइडेंटिफाई करने के लिए, Trading Ke Liye या इन्वेस्टमेंट के लिए ये एक फ्री एक तरह से सर्विस या स्क्रीनर है। इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा स्कैनेक्स ट्रेड प्लेटफॉर्म का। आप momentum stocks को आइडेंटिफाई करने के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं।